बैंक मैनेजर को अपराधियों ने मारी गोली इस्थिते नाजुक एक तरफ प्रशासन अपराध पर लगाम लगाने के लिए कई हतकंडे अपना रही है वहीं दूसरी और अपराधी बे लगाम होते चले जा रहे हैं आज जमोई ग्रामड बैंक में असिस्टेंट मैनेजर के पोस्ट पर कारे रत 45 वर्षिय वेद प्रकाश रेडुका को जमोई ग्रामड बैंक से संग्रामपुर घरवापसी के क्रम में अपराधियों ने कान के नीचे गोली मार कर घायल कर दिया ये घटना तकरीबन 7 वजे शाम की है जब नकाप पोश अपराधियों ने बिलहर संग्रामपुर के पास असिस्टेंट मैनेजर वेद प्रकाश रेडुका के पास आकर छिनताई करना चाहा तभी अपराधियों का विरोध करने के क्रम में अपराधियों ने मैनेजर वेद अपरेडुका ने घायल अवस्था में ही अपने मुबाइल से स्थानी किसी व्यक्ति को फोन किया और उसे बुलाया जब तक लोग आते तब तक उनकी इस्तिती काफी नाजुग बन चुकी थी आनन फानन में परिजनों ने उसे भागल पुरमाया गंजस्पताल इलाज के लिए लाया मैनेजर वेद प्रकाश प्रतेक दिन अपने बैंक जमुई से घर वापस आया करते थे और आने के क्रम में अपने ग्रहकों से तहसलदारी भी किया करते थे अनुमान लगाया जा रहा है कि अपराधियों ने पहले से पैसा वा मोटरसाइकल चलाने की युजना बना रखी हो अब तो कैसे गुदि लगा कॉन माहा है रहा है अब तो पाइसा नहीं है पाइसा रहा है लोकों टीन लोग थे है अब आधे बाइक को थे है और रोज आते थे जमुईते रही है जली जिजी ब्रांच में है इन अगर है अब वर्चिदा को थे है तो पाइसा पाइसा नहीं हुआ रहा है अब तो प्रोब्राम होग तका थे है कलेक्शन लक्शन भी करते ते जाखेशिए मनेजर है का नाम हो अब तो मेरा नाम सुपीज लास जाना है? संगिरामपूर जासी में रज़र हो जाना है तहाँ पोस्टेश थे हैं? यह जमूर ज़रामपूर क्या की हुआ है? कनपट्टेश पर कोई अध्यात अप्रागी के जोनी हो थे क्या सिंटल की रखा को है? यह कहान नहीं ज़ता है कहा पर वा ज़ता? संगिरामपूर क्या सिंटल मैंने वहां जभूई चे लाट रहते हैं घर अपने क्या सिंटल क्याना है क्याना है क्याना है आपका? क्याना है